Hello friends, welcome back to my channel Priya Chandel's cooking and lifestyle. Friends, कैसे हैं आप? आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ ये मलाई केक, जिसे मैं बनाऊँगी आटे के साथ। मैं यहाँ इसे मैदा से नहीं बना रही हूँ, आटे से बनाऊँगी, नॉर्मल व्हीट फ्लावर से, और इसे मैं बिना ओवन के बनाऊँगी आज। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं आज की ये यम्मी सी रेसिपी। तो मैंने यहाँ लिया है पहले ये एक बर्तन, बड़ा सा बर्तन लिया है, जिसमें मैंने ये नमक डाल दिया है। इसे नमक गर्म होने के लिए रख दूंगी मैं। इस नमक को मैं पहले दो तीन बार यूज़ कर चुकी हूँ, तो मैंने इसे यहाँ गर्म करने के लिए रख दिया है बर्तन को कवर कर कर। और इसके बाद मैं ले रही हूँ यहाँ केक बनाने का इंग्रेडिएंट्स। तो मैंने यहाँ लिया है एक बाउल और उसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक कप ये आटा, गेहूँ का आटा लिया है मैंने। और इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda, और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। तो देखिए मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। और इसके बाद हम लेंगे एक और बाउल और उसमें मैं ऐड करूँगी ये छोटा कप ऑयल, और साथ में ही मैं इसमें ऐड करूँगी ये वन कप शुगर, चीनी, और इसे विस्कर की हेल्प से अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी ताकि जो चीनी जो है ऑयल के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और इसके बाद में इसमें मैंने ऐड किया है ये आटा और इसे मैं अच्छे से इसके साथ मिक्स कर ले रही हूँ। तो थोड़ा-थोड़ा मैं इसमें जो ड्राई मिक्सचर है वो ऐड करती रहूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स करती रहूँगी। हमें सारा जो मिक्सचर है ड्राई मिक्सचर एक साथ सारा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा इसमें ऐड करना है और इसे मिक्स करते रहना है। और अगर आपको लगे आपका बैटर जो ये थिक हो रहा है तो आप मिल्क यूज़ कर सकते हैं। और मिल्क जो है आपका रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, ज़्यादा गर्म या ठंडा नहीं होना चाहिए। तो मैंने देखिए यहाँ थोड़ा सा मिल्क ऐड किया और मैंने फिर से जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं उनको ऐड किया और फिर से मैं इसे मिक्स कर ले रही हूँ। तो इसी प्रोसेस से आपको ये मिक्सचर जो है रेडी कर लेना है। तो देखिए यहाँ जो बैटर है वो तैयार हो गया है। और मैंने यहाँ लिया है ये केक बनाने के लिए छोटा पतीला है और मैंने इसे अंदर से अच्छी तरह से ऑयल के साथ ग्रीस कर लिया है। और अब ये जो बैटर है मैं इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है मैंने। और अब हम इसे करेंगे बेक। तो बेक करने के लिए मैंने पहले ही एक पतीला रख दिया था गर्म होने के लिए। तो देखिए यहाँ इसमें टेम्परेचर आ गया है। अब मैं रखूँगी ये एक स्टैंड और स्टैंड पे रखूँगी मैं वो केक का बर्तन और इसे कवर कर कर 30 से 40 मिनट के तक मैं इसे बेक करूँगी। तो देखिए अब यहाँ 40 मिनट हो गए हैं और अब मैं इसे यहाँ चेक करती हूँ। तो चेक करने के लिए मैं एक नाइफ़ लूँगी और नाइफ़ को इस केक के अंदर जो है इंसर्ट करूँगी। अगर जो बैटर लग कर आता है तो इसमें इट मीन्स ये अभी नहीं हुआ है, बट मेरा केक जो है यहाँ हो गया था और मैंने इसे यहाँ ठंडा कर लिया था। उसके बाद मैं इसे नाइफ़ की हेल्प से साइड से निकाल ले रही हूँ ताकि ये चिपके नहीं। और उसके बाद मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी इस तरह से। इसे टैप करूँगी थोड़ा सा। तो देखिए केक कितना ईजीली बाहर निकल गया है क्योंकि मैंने इसे ठंडा कर लिया था। तो देखिए यहाँ केक कितना स्पंजी बना है और कलर भी कितना अच्छा आया है। और अब हम बनाएंगे रबड़ी। तो रबड़ी बनाने के लिए, मलाई बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है दो कप दूध और इसे मैं यहाँ एक बॉईल आने तक पकाऊंगी। और बॉईल आने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी मिल्क पाउडर। तो यहाँ मैंने एक कप मिल्क पाउडर लिया है और इसे मैं मिल्क पाउडर को अच्छी तरह से मिल्क के साथ, दूध के साथ मिक्स कर लूँगी। इससे हमारी जो रबड़ी है थोड़ा जल्दी बनके तैयार हो जाएगी मिल्क पाउडर ऐड करने से। आप चाहें तो बिना मिल्क पाउडर के भी बना सकते हैं, उसमें आपको दूध जो है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा लेनी पड़ेगी। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कितना आपको ज़्यादा और कम चाहिए, क्योंकि केक में भी हमने चीनी डाला हुआ है पहले से। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया थोड़ा सा इलायची पाउडर, इससे इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आएगी। तो देखिए यहाँ हमारी मलाई जो है, रबड़ी जो है बनके तैयार हो गई है। तो अब हम फ्लेम जो है ऑफ़ कर देंगे। तो यहाँ मैं केक को फॉक की हेल्प से इसमें जो है थोड़ा सा होल कर ले रही हूँ ताकि जो रबड़ी का जो टेस्ट है वो अंदर तक चला जाए। तो अब मैं इसके बाद यहाँ इस पर ऐड करूँगी ये मलाई। तो देखिए मैं किस तरह से इसमें ऐड कर रही हूँ, इसीलिए मैंने इसमें जो ये छोटे-छोटे से होल किए हैं ताकि जो ये मलाई जो है इसमें अच्छी तरह से अंदर तक ऑब्ज़र्व हो जाए। और इससे मैं स्पून की हेल्प से इसे चारों तरफ से मलाई से अच्छे से कवर कर दूँगी। और देखिए हमारा Malai cake जो है ऑलमोस्ट बनके तैयार हो गया है। और लास्ट में मैं इसे गार्निश करूँगी कुछ ड्राई फ्रूट्स के साथ। तो ड्राई फ्रूट्स में मैं यहाँ ले रही हूँ बादाम और इसे मैंने इसके साथ जो है अच्छे से गार्निश कर लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा Malai cake जो है बनके तैयार हो गया है और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। तो देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है ये और स्पंजी देखिए कितना ज़्यादा है। जैसे ही मैं इसमें नाइफ़ इंसर्ट कर रही हूँ देखिए किस तरह से तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एंड नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरे आपको मेरे न्यू वीडियोस के अपडेट मिलते रहें। तब तक के लिए बाय बाय।